हेलो एवरीवन, मैं हूं नीरज श्रीवास्तव और आप सब जुड़े हुए हैं मेरे चैनल englishguider में। आज का जो टॉपिक है वो है आर्टिकल। बहुत बार स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं कि कहाँ पे अ का प्रयोग होगा, कहाँ पे एन का प्रयोग होगा, कहाँ पे द का यूज़ होगा। तो इन सब चीज़ों से निजात दिलाने के लिए मैंने कुछ शॉर्ट ट्रिक्स बहुत ही रिसर्च के बाद डेवलप की हैं, जिनको मैंने अपने इस वीडियो में यूज़ किया हुआ है। अगर आप इसको मिस करेंगे तो बहुत कुछ खो देंगे, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए और आगे भी बढ़ाइए। इसमें बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स बताए गए हैं। तो मेरे साथ आर्टिकल में आप सीखेंगे आर्टिकल कितने प्रकार के होते हैं, आर्टिकल कौन कौन से होते हैं और इनका कहाँ और कैसे प्रयोग होता है। तो आइए मेरे साथ आगे बढ़ते हैं आर्टिकल में। A, An और द को आर्टिकल कहा जाता है और आर्टिकल को दो भागों में विभाजित किया गया है, Indefinite Article और डेफिनेट आर्टिकल। Indefinite Article वो Articles होते हैं जो नाउन को निश्चित नहीं करते, डेफिनेट नहीं बनाते हैं, जिसमें हम ए और एन को रखते हैं। डेफिनेट आर्टिकल वे Articles होते हैं जो नाउन को निश्चित कर देते हैं, इसमें हम द को रखते हैं। तो ए और एन में क्या फ़र्क है इसको जानते हैं। ए और एन का प्रयोग हमेशा सिंगुलर काउंटेबल नाउन्स के साथ होता है, यानी वे नाउन्स जिनको हम गिन सकते हैं, जिनको हम काउंट कर सकते हैं, उनके साथ हम ए अथवा एन का प्रयोग करते हैं। The definite article है जो नाउन्स को निश्चित बनाता है और इसका प्रयोग हम चाहे सिंगुलर नाउन हो अथवा प्लूरल नाउन हो, दोनों के साथ हम द का प्रयोग करते हैं। लेकिन द को जानने के पहले हम ए और एन के बारे में जानते हैं कि इसमें बेसिक फ़र्क क्या है। तो अ का प्रयोग हमेशा कॉन्सोनेंट साउंडिंग नाउन्स अथवा एडजेक्टिव युक्त नाउन के साथ होता है, यानी वे नाउन्स जिनका प्रोनाउंसिएशन, जिनका उच्चारण करते समय उसमें से कॉन्सोनेंट यानी हिंदी में कहें तो व्यंजन साउंड निकलता है। जैसे कार हो गया, कार क हिंदी में देखें तो क अक्षर से और इंग्लिश में के अक्षर से इसका प्रोनाउंसिएशन हो रहा है। अगर आप हिंदी में चीज़ों को प्रोनाउंसिएट करके जानने की कोशिश करें तो आपके लिए अति उत्तम होगा और बड़े आसानी से समझ में आ जाएगा कि किस नाउन का प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण किस अक्षर से हो रहा है। तो देखते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, I bought a car. Car English में सी अक्षर से शुरुआत हुई है इसकी, लेकिन इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो के अक्षर से है।
और इंग्लिश और हिंदी में इसका क अक्षर से शुरुआत है, कार क से शुरुआत है। इस चीज़ को ध्यान देने वाली बात है। तो कार का उच्चारण कॉन्सोनेंट है, इसलिए यहाँ पे अ का प्रयोग होगा। दूसरा सेंटेंस देखते हैं, Meena is an intelligent girl. इस सेंटेंस में जो नाउन है मीना है और गर्ल है। जो हमारा आर्टिकल लगा हुआ है एन इंटेलिजेंट गर्ल के साथ यूज हुआ है। अब इंटेलिजेंट के साथ एन क्यों लगा? इंटेलिजेंट का जो उच्चारण है हिंदी में अगर लिखते हैं इसको तो ई अक्षर से शुरुआत होगी, इंटेलिजेंट, और इंग्लिश में इसका जो प्रोनाउंसिएशन हो रहा है वो ई अक्षर से शुरू हो रहा है। यानी हिंदी में जब प्रोनाउंसिएशन करेंगे तो ई से इमली यानी ई अक्षर से शुरुआत हो रही है जो कि स्वर है, और इंग्लिश में ए ई आई ओ यू पांच स्वर होते हैं, उनमें से इसकी शुरुआत हो रही है ई। प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देना, साउंड क्या निकल रहा है, तो इससे हम फ़र्क समझ पाएंगे कि कहाँ पे ए लगेगा और कहाँ पे एन लगेगा। तो यहाँ पे इंटेलिजेंट वावेल साउंडिंग एडजेक्टिव है जो गर्ल नाउन के साथ लगा हुआ है, इसलिए यहाँ पे एन का प्रयोग होगा। तो इससे जुड़ी पी डी एफ मैं आपको बता रहा हूँ कि कहाँ पे अ का प्रयोग होगा और कहाँ पे एन का प्रयोग होगा। अगर किसी नाउन का शुरुआत कॉन्सोनेंट साउंड से होता है, हिंदी में व्यंजन से शुरू होता है, तो वहाँ पे हम अ का प्रयोग करेंगे, और अगर वावेल साउंड के साथ शुरू होता है तो वहाँ पे हम एन का प्रयोग करेंगे। एग्जाम्पल वन में दिया गया है अ पेन, पी अक्षर से शुरुआत है इंग्लिश के और हिंदी में प अक्षर से शुरुआत है। अगर आपने हिंदी के उच्चारण को समझ लिया तो आपके लिए बेहद आसान हो जाएगा। हिंदी में समझिए, पेन प अक्षर पहले लिखेंगे यानी क से आज्ञा के बीच में है। अ मैन इंग्लिश में एम, हिंदी में म। अ ट्री ट से शुरुआत है, टी से इंग्लिश में शुरुआत है। A car, car C A R spelling होती है, इंग्लिश के के अक्षर से शुरुआत है और हिंदी में क अक्षर से शुरुआत है। हिंदी में जो लिखा जाता है वो बोला भी जाता है, इंग्लिश में थोड़ा सा कहीं कहीं गड़बड़ होती है, जो लिखते हैं वो बोलते नहीं हैं। इसलिए अगर आपने हिंदी में प्रोनाउंसिएशन कर लिया इसका और हिंदी से अगर आपने सीखने की कोशिश की तो ए और एन का प्रयोग कहाँ होगा बहुत स्पष्ट और क्लियर आपको समझ में आएगा कि कहाँ पे एक अ का प्रयोग होगा और कहाँ पे एन का प्रयोग होगा। दूसरे पार्ट में देखते हैं एन एंट। एंट ए से शुरुआत है इंग्लिश के लेटर से और हिंदी में ए, ए से एड़ी से शुरुआत है, ए से, ए से एड़ी हम बोलते हैं, ए से एड़ी से शुरुआत है। एन इंडियन, ई लेटर से शुरुआत है इंग्लिश में और इंडियन ई से इमली से शुरुआत है। एन अम्ब्रेला, अम्ब्रेला का उच्चारण अ से शुरुआत है, हिंदी में अ से अमरूद से शुरुआत है। An honest man, H silent है यहाँ पे, ऑनेस्ट आ से शुरुआत है तो इंग्लिश में आ से आ, हिंदी में आ से आम से शुरुआत है, तो इस चीज़ के उच्चारण को देखिए कि यहाँ पे जितने भी वर्ड हैं, ant, Indian, umbrella, honest man, ये सारे के सारे स्वर से शुरुआत हुआ है, इसलिए इन सब के साथ हमने एन का प्रयोग किया हुआ है। दूसरे पार्ट में कॉन्सोनेंट साउंड और वावेल साउंड में देखिए क्या फ़र्क है। जो लिखते हैं वो बोलते नहीं और जो बोलते हैं वो लिखते नहीं, इसको ध्यान देने वाली बात है। पहला एग्जाम्पल है अ यूरोपियन। यूरोपियन इंग्लिश में लिखा गया है ई अक्षर से, E U R O P E A N, ये स्पेलिंग है। तो शुरुआत में देख के लगता है कि ये स्वर साउंड है यानी वावेल साउंड है, लेकिन जब उच्चारण करेंगे तो यूरोपियन यानी वाई से शुरुआत है। हिंदी में देख लीजिए यूरोपियन अगर आप हिंदी में लिख के देखेंगे तो य अक्षर से शुरुआत है, य से यज्ञ से शुरुआत है यानी व्यंजन है, इसलिए यहाँ पे अ का इस्तेमाल होगा। उच्चारण पे ध्यान देना है आपको। अ यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी भी लिखा तो यू से गया है, उच्चारण वाई से अथवा हिंदी में य अक्षर से हो रही है। अ यूनिफॉर्म वाई से शुरुआत है और य अक्षर से हिंदी में। A one eyed man, one English के ओ लेटर से इसका लिखा गया है, लेकिन बोलते समय उच्चारण करते समय हम वी वी से व बनता है। और हिंदी में देखिए साफ साफ लिखा गया वन आइड मैन को व व से वट, यानी जो इसका व्यंजन वाला पार्ट है उससे लिखा गया है। अ यूनिट यह अक्षर से शुरुआत है। अ वन रूपी नोट व अक्षर से शुरुआत है। अ यूनियन य से शुरुआत है। अ यूटेंसिल य से शुरू हुआ है। तो प्रोनाउंसिएशन में अगर आप हिंदी में समझेंगे तो ये ज़्यादा आपके लिए सुटेबल होगा कि किस अक्षर से शुरुआत है, यानी स्वर से शुरुआत है कि वावेल साउंड से शुरुआत है। वावल वाले पार्ट में देखते हैं एन ऑनेस्ट मैन, ऑनेस्ट आ अक्षर से शुरुआत है हिंदी के। एन एयर, ए से एड़ी से शुरुआत है। N M A, M A, A से शुरुआत है। एन एम एल ए, आप ध्यान देखिए एम एल ए, ए, ए से एड़ी, हम हिंदी में पढ़ते हैं जब वावेल का कहरा पढ़ते हैं तो हम ए से एड़ी, ए से ऐनक पढ़ते हैं, तो ए अक्षर से शुरुआत है। एन आर, आ से आम से शुरुआत है। एन एक्समस ट्री, एक्स, यहाँ देखिए पहला अक्षर ए लिखा हुआ है तो ए से शुरुआत है। हिंदी वाले पार्ट को मैं ज़्यादा यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। N M P, M A से शुरुआत है। N N C C boy, N N देखिए एन जब प्रोनाउंसिएट करेंगे तो ए न एन हो जाएगा, तो ए अक्षर से शुरुआत है। इसलिए हमको कॉन्सोनेंट और वावेल साउंड में कंफ्यूज नहीं होना है। जहाँ पे कॉन्सोनेंट साउंड नाउन से प्रोनाउंसिएशन होगा वहाँ पे हम अ का प्रयोग करेंगे, और जहाँ पे नाउन का प्रोनाउंसिएशन वावेल साउंड से होगा वहाँ पे हम एन का प्रयोग करेंगे। अब देखते हैं कि अ और एन का प्रयोग कहाँ कहाँ पर होता है। Use of a and an. One के अर्थ में जहाँ कोई नाउन एक का अर्थ देता है, संख्या बताता है, वहाँ पे ए अथवा एन का यूज करते हैं। जैसे Mukesh has a dog, I bought an umbrella. Dog के पहले अ का प्रयोग होगा, अम्ब्रेला के पहले एन का प्रयोग होगा। एन यानी कोई के अर्थ में ए अथवा एन का प्रयोग होता है। जैसे there was a king, a Mister Mohan wants to meet you. यहाँ पे दूसरे वाले सेंटेंस में अ मिस्टर मोहन का मतलब हो गया कोई मिस्टर मोहन जो अननोन है आपके लिए, आप जानते नहीं हो। एनी के अर्थ में ए अथवा एन का प्रयोग होता है। ईच, एवरी, पर के अर्थ में ए अथवा एन का यूज होता है। जैसे the train runs eighty kilometres an hour, यानी ट्रेन अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ती है। प्रति के लिए एन आर का इस्तेमाल हुआ है। Rice is sold at ten rupees a kilo, प्रति किलो की दर से दस प्रति दस रुपये किलो की दर से आ, आ, राइस बिकता है। आन के अर्थ में किसी चीज़ के ऊपर कोई है, वहाँ पे पर के अर्थ में ए अथवा एन का प्रयोग हुआ है। He went a hunting, यहाँ अर्थ ये हो जाएगा he went on a hunting के जगह अ हंटिंग भी आप लगा सकते हो। वह हंटिंग पर गया है, वह शिकार पर गया। तो यहाँ पर के अर्थ में ए अथवा एन का यूज होता है। He found her a bed, इसका अर्थ यह हो गया उसने उसको बिस्तर पर पाया। तो आन के अर्थ में भी ए अथवा एन का प्रयोग होता है। आल के अर्थ में, सभी के अर्थ में ए और एन का प्रयोग होता है। जैसे a dog has a short tail, यहाँ एक कुत्ते की बात नहीं हो रही है, सभी कुत्तों की बात हो रही है कि कुत्तों की पूंछ छोटी होती है। A dog has a short tail यानी कुत्ते की पूंछ छोटी होती है। A cow has a long tail, गाय की पूंछ लंबी होती है। एक गाय अथवा एक कुत्ते के लिए यूज नहीं हुआ है, ये सभी कुत्ते और सभी गायों के लिए यूज हुआ है। जब हम प्रॉपर नाउन को कॉमन नाउन बनाते हैं तो उसके अर्थ में हम ए, एन अथवा द का यूज करते हैं। He is a Kalidas, इसका ये मतलब नहीं कि वो कालिदास है, इसका मतलब ये हो गया कि उसके अंदर कालिदास की क्वालिटीज़ हैं, कालिदास की तरह विद्वान है वो। तो वहाँ पे कालिदास प्रॉपर नाउन है, इसको कॉमन नाउन बनाने के लिए ए का प्रयोग हुआ है। He is a Kalidas. You are a Tendulkar, इसका ये मतलब नहीं कि तुम तेंदुलकर हो गए हो, यहाँ पे मतलब यह है कि तुम तेंदुलकर के जैसी क्रिकेट खेलते हो। तो तेंदुलकर को कॉमन नाउन बनाने के लिए अ का प्रयोग हुआ है। कुछ वर्ब्स का प्रयोग नाउन के रूप में करने पर वहाँ पे अ का प्रयोग होता है। जैसे he went on a walk, he took a bath in the river, I want to have a hair cut, a shave, इस तरह की चीज़ें जहाँ पे यूज होती हैं वहाँ पे ए अथवा एन का प्रयोग होता है। एंड से जुड़े दो नाउन्स और एडजेक्टिव अगर एक ही वस्तु वस्तु अथवा व्यक्ति का बोध कराते हों तो देखते हैं कि क्या कैसे ए और एन का यूज होता है। He is a clerk and cashier. यहाँ पे ध्यान दीजिए, he is a clerk and a cashier, यहाँ एक व्यक्ति की बात हो रही है, एक व्यक्ति जो क्लर्क भी है और कैशियर भी है। तो वहाँ पे अ का प्रयोग जो पहला वाला एडजेक्टिव होगा उसके साथ यूज होगा, जो पहला वाला नाउन होगा उसके साथ होगा। क्लर्क भी है और कैशियर भी है तो पहला नाउन क्लर्क है, उसके साथ अ लगाएंगे तो वहाँ पे एक व्यक्ति का बोध होगा कि वह क्लर्क भी है और कैशियर भी है। लेकिन अगर कहीं पे दोनों के साथ हम लगा देंगे he is a clerk and a cashier, तो ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे मतलब हो जाएगा एक क्लर्क और एक कैशियर, दो व्यक्तियों की बात हो रही है। तो एक व्यक्ति को इंडिकेट करने के लिए अगर एंड से जुड़े दो नाउन हो अथवा एंड से जुड़े दो एडजेक्टिव हो तो उनके साथ हम सिर्फ पहले वाले नाउन अथवा एडजेक्टिव के साथ ए अथवा एन का प्रयोग करते हैं। एक एग्जाम्पल और देखते हैं। हुआ है a clerk and a cashier were friends. अब दो व्यक्तियों की बात हो रही है तो दोनों के साथ अ का प्रयोग हुआ है। दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, I have a black and white cow. यहाँ पे एक ही गाय की बात हो रही है। क्यों? क्योंकि दोनों एडजेक्टिव ब्लैक एंड वाइट जो है उनमें सबसे पहले वाले एडजेक्टिव के साथ अ का प्रयोग हुआ है। I have a black and white cow, इसका मतलब ये हो गया कि जो हमारे पास काउ है उसका कुछ रंग काला है कुछ सफ़ेद है, यानी वो ब्लैक एंड वाइट दोनों है, एक ही गाय। लेकिन दूसरे वाक्य में I have a black and a white cows, इसका मतलब हो गया आपके पास दो गायें हैं, मेरे पास दो गायें हैं, एक का कलर ब्लैक है और दूसरे का कलर ऑफ वाइट है। तो स्टूडेंट्स, अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल englishguider को सब्सक्राइब करिए। कमेंट बॉक्स में आप अगर कुछ पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको जब भी हमको मौका मिलेगा तुरंत मैं दूंगा।
इस वीडियो का अगला पार्ट डेफिनेट आर्टिकल the का यूज मैंने बहुत ही ट्रिकी वेज में समझाया है, बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स बताए हैं और उसको अगर आप एक बार अच्छे से देख लोगे तो ज़िंदगी भर आपको याद रहेगा। तो मेरे साथ देखते रहिए मेरा चैनल englishguider. इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको बहुत जल्दी उसका नोटिफिकेशन मिल सके। बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।